जहाँ तक मुझे याद है कि अब तक में जेसीबी या बुलडोजर तीन बार बहुतायत चर्चा का विषय बन चुका है, जिनमें सबसे पहली बार यह चर्चा का विषय तब बना था जब ये गांव में लंबी चौड़ी नहर को खोदने के लिए सबसे पहले लाया गया था। तब गांव के तमाम बच्चे अपना सारा काम धाम, पढ़ाई लिखाई, खाना पानी छोड़कर जेसीबी की खुदाई देखा करते थे। सेकेंड टाइम ये बहुतायत चर्चा का विषय बना मई 2019 में, जब बॉलीवुड की एक सुप्रसिद्ध बहुचर्चित अदाकारा ने अपनी एक फ़ोटो जेसीबी के साथ सोशल मीडिया हैंडल पर चिपकाई और उसके बाद से सोशल मीडिया हैंडल पे कई लोगों के जेसीबी के साथ में औने पौने आड़े टेढ़े फोटो के साथ बाढ़ आ गई और एक इसके मीम का, जेसीबी के मीम का एक युग चल पड़ा, एक दौर चल पड़ा। और तीसरी बार यानी कि वर्तमान समय में ये बहुचर्चा का विषय तब बना जबकि कई राज्यों की सरकारों के द्वारा इस बुलडोजर संस्कृति को अवैध संपत्ति को ढहाने के लिए उपयोग किया गया, जिसका शुभारंभ करने का श्रेय जाता है उत्तर प्रदेश के वर्तमान सीएम, वर्तमान मुख्यमंत्री माननीय श्री yogiadityanath जी को, जिन्होंने सर्वप्रथम इसका अगर उल्लेख देखा जाए तो कानपुर में विकास दुबे का जो संपत्ति था उसको ढहाने के लिए उपयोग किया था और उसके बाद से ये एक कल्चर ही बन गया, ये एक संस्कृति ही बन गई जहां पर अपराधियों और आरोपियों के अवैध संपत्तियों जो कि सरकारी जगह पे, सरकारी स्थानों पे बनाए गए थे, उनको हटाने के लिए उपयोग किया गया। और वर्तमान में बुलडोजर का ये खौफ है कि अगर गांव की तरफ बुलडोजर जिस एरिया की तरफ मुड़ जाता है, वहाँ के जितने भी आरोपी और अपराधी हैं, जितने भी गैंगस्टर्स हैं, वो कागज़ ढूंढने में लग जाते हैं कि कहीं उनका नंबर तो नहीं आ गया। और कई सारे आरोपी इस बुलडोजर के डर से आत्मसमर्पण भी कर रहे हैं। इसके कुछ फ़ायदे भी हैं और इसके बहुत सारे नुकसान भी हैं। फ़ायदे और नुकसान की चर्चा हम फिर कभी करेंगे, लेकिन वर्तमान में कई लोगों के मन में ये प्रश्न जरूर उठता होगा कि क्या ये जो बुलडोजर संस्कृति का अनुपालन किया जा रहा है, संपत्तियों का गिराने का काम जो बुलडोजर के द्वारा किया जा रहा है, ये विधिक है, कानूनी है या नहीं है? इसकी कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी के बारे में प्रश्न जरूर आता होगा, सवाल जरूर उठता होगा। इसलिए आज के इस वीडियो में हम इसी बुलडोजर की इन एक्टिविटीज़ की, यानी इस बुलडोजर के द्वारा किए जाने वाली जो कार्यवाही है, इसके कानूनी प्रावधानों के बारे में, लीगल प्रोविजंस के बारे में, कि आखिर किस एक्ट के अंतर्गत, किस कानून के अंतर्गत इनके बारे में दिया गया है, इस वीडियो में चर्चा करेंगे। इसलिए बुलडोजर संस्कृति के इस वीडियो को बिना किसी अनावश्यक भूमिका के चलिए आरंभ से प्रारंभ करते हैं।
बेसिकली किसी व्यक्ति की संपत्ति पर बुलडोजर चलाने का प्रावधान दो तरीकों से अनुपालित किया जाता है। उसके बारे में दो लीगल प्रोविजंस में इसकी चर्चा दी गई है, जिनमें सबसे पहला जो लीगल प्रोविज़न है वो UP urban planning and development act 1973 के सेक्शन 27 के अंतर्गत दिया गया है, जिसमें यह बताया गया है कि जब एक कोई व्यक्ति किसी सरकारी संपत्ति पर, किसी सरकारी जगह पर अपना आवास बना लेगा, कोई अवैध निर्माण कर लेगा, कोई बिल्डिंग खड़ी कर लेगा, तो ऐसी स्थिति में सरकार के द्वारा वहाँ के नायब तहसीलदार, कानूनगो, लेखपाल से लेके एसडीएम और जिला स्तर तक के सारे अधिकारियों की रिपोर्ट मंगाने के पश्चात, रिपोर्ट पर एक अपना अवलोकन करने के पश्चात, निष्कर्ष निकालने के पश्चात वहाँ उस स्थान पर स्थानीय पुलिस को खड़ा करने के बाद इस बुलडोजर को चलवा कर उस संपत्ति को गिराने का जो है वो प्रावधान दिया गया है। इसके अलावा दूसरे पॉइंट के अंतर्गत, दूसरे प्रोविज़न के अंतर्गत इस बुलडोजर को चलाने का जो प्रावधान है वो दिया गया है सी आर पी सी के सेक्शन 82 एंड 93 में, यानी कि धारा बयासी और तिरासी में। धारा बयासी और तिरासी के अंतर्गत ये प्रावधान दिया गया है कि अगर कोई अपराधी कई सम्मन और कई वारंट जारी करने के पश्चात भी वो कानून के समक्ष उपस्थित नहीं होता, अपने आप को कानून से बचाने का पूरा कोशिश भरकस प्रयास कर रहा होता है, तो ऐसी स्थिति में उस अपराधी को दंडित करने के लिए उसकी संपत्ति को कुर्क करने का या अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी का एक प्रोविज़न दिया गया है। और इसके अंतर्गत भाई जो कुर्की का प्रावधान है वो ये दिया गया है कि मकान को ऐसे उसके दरवाजे और सारे सामान ऐसे बाहर किए जाए, ऐसे उसको ध्वस्त किया जाए कि वो उपयोग के लायक ना रह जाए। लेकिन इसमें स्पष्ट रूप में बुलडोज़र के बारे में उल्लेख नहीं किया गया है। अब ये बुलडोज़र वाली जो प्रथा है ये तो एक इम्प्लाइड लॉ के अंतर्गत इसको उपयोग किया जा रहा है, लेकिन प्रोविज़न के अनुसार इसमें लिखे जो इसमें प्रावधान है उसके अनुसार इसमें ऐसा बताया गया कि ऐसी बुलडोज़र प्रथा या किसी मकान को कुर्क करने का अटैचमेंट करने से पूर्व उस अपोजिट पार्टी को लीगल नोटिस दिया जाना आवश्यक है, ताकि लीगल नोटिस मिलने के बाद वो एक सुपीरियर अथॉरिटी के समक्ष अगर वो सही है तो अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए अपील कर सके। ये उसको एक तरह से मौका दिया जाता है। लेकिन आपको वास्तविकता बताते हैं, प्रेजेंट टाइम में भाई दो तरह के कानून पालन किए जाते हैं। पहला कानून वो है जो हम लोग पढ़ते हैं, जो एलएलबी वाले, जो लॉ स्कॉलर्स पढ़ते हैं, और दूसरा कानून वो होता है जो सरकार और पुलिस अपने तरीके से उपयोग करती है। यानी कि ये दो कानून अलग-अलग हो जाते हैं। इसलिए आप उम्मीद ना ही करिए कि इन समस्त कानूनी प्रावधानों का अनुपालन समुचित रूप से किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है।
तो ये था बुलडोजर संस्कृति या बुलडोजर प्रथा के बारे में सारे संभावित प्रावधान और सारे तथ्य। I hope आपको ये सारे पॉइंट्स अच्छे सब समझ में आ गए होंगे। बाकी के लॉ से related videos, points, topics, amendment, judgments के लिए हमारे साथ बने रहिए। अगर आपको हमारा ये मुहिम पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आप किसी खास मुद्दे पे, किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, किसी अलग टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो let me know in the comment box. Thank you.